आईए अभ्यास करते हैं आज का first word है यह यह जो आप देख रहे हैं यह एक तरीके का cylindrical shape का bag होता है इसका use आप बहुत तरीकों से करते हैं और इसे English में हम कहते हैं डफल bag Next है बडवा यह जो बडवा आप देख रहे हैं यह एक तरीके का small bag होता है इसमें पैसे रखे जाते हैं और यह जादतर women's carry करती हैं तो इसे English में कहते हैं purse या फिर change purse Next है चप्ठा जेबी बडवा यह जो बडवा आप देख रहे हैं इसे usually man carry करते हैं और इसे हम English में कहते हैं wallet wallet कहते हैं इस बडवे को Next है यह यह जो small bag आप देख रहे हैं ना इसमें handle होता है ना इसमें strip होती है जिसे आप इसे टांग सकें और इसे आप hand में carry कर सकते हैं इसे usually woman carry करती हैं और इसे English में कहते हैं clutch bag Next है यह यह जो bag आप देख रहे हैं इस bag को आम तावर पर महिलाएं इस्तिमाल करती हैं और इसे हम English में कहते हैं hand bag और next है यह bag यह कमर में बांदे जाने वाला जो bag देख रहे हैं आप छोटा सा जिससे पैसे वगरा रखे जाते हैं इसे हम English में कहते हैं bum bag या फिर fanny pack Next है कचरे की थैली और इस कचरे की थैली को आप मिंगलिश में कहते हैं trash bag या फिर garbage bag या फिर bin bag Next है यह जोला यह जोला जो आप देख रहे हैं यह एक तरीके का bag है जिसमें दो handle है जैसे कि आप देख रहे हैं और कपड़े का बना हुआ है यह bag और इस bag को हम इंगलिश में कहते हैं tote bag Next है यह यह जो चोटी attache आप देख रहे हैं यह एक तरीके का flat rectangle bag होता है और इसे carry किया जाता है business documents के लिए और इसे हम इंगलिश में कहते हैं brief case Next है यह यह जो आप बकसा देख रहे हैं यह आप traveling के समय यूज करते हैं और आप इसमें कपड़े वगेरा रखते हैं और इसे हम इंगलिश में कहते हैं suitcase Next है यह यह जो बड़ा बकसा आप देख रहे हैं इसमें भी कपड़े store किया जाते हैं और इसमें अपनी आप personal चीजे भी रख सकते हैं और इसे हम इंगलिश में कहते हैं trunk Next है यह बस्ता यह जो बस्ता आप देख रहे हैं यह school में बच्चे carry करते हैं और इस बस्ते को हम इंगलिश में कहते हैं school bag Next है यह बस्ता यह बस्ता जो आप देख रहे हैं यह भी एक तरीकी का एक बस्ता है जो बच्चे पास्ट में यूज करते थे और इसे हम इंगलिश में कहते हैं सैचल सैचल कहते हैं इस बस्ते को इंगलिश में नेक्स्ट है कंधे पर लटकाने वाला बैक ये जो बैक आप देख रहे हैं इसे हम इंगलिश में कहते हैं शोल्डर बैक नेक्स्ट है ये कागस का बैग ये जो कागस का बैग आप देख रहे हैं इसे हम इंगलिश में कहते हैं पेपर बैग नेक्स्ट है ये बोरा ये बोरा जो आप देख रहे हैं इसमें अनाज वगएरा रखते हैं इसको हिंदी में बोरा या फिर बोरी कहते हैं और इसे इंग्लिश में हम कहते हैं गनी सैक नेक्स्ट है परसादन थैला यह जो आप देख रहे हैं जिसे आप यात्रा के दोरान ले कर जाते हैं जिसमें सोप टूथपेस्ट यह सब रखा हुआ होता है इसे हम इंगलिश में कहते हैं टॉयलेट बैक या फिर स्पंज बैक या फिर वाश बैक तीनों ही बोला जाता है इ आप इसे ले कर जाते हैं तो इसे इंगलिश में कहते हैं रक सैक नेक्स्ट है यह बैक यह बैक जो आप देख रहे हैं यह बकिट शेप का होता है और इसमें ट्रॉय स्ट्रिंग लगी हुई है और इसे हम इंगलिश में कहते हैं बकिट बैक नेक्स्ट है यह बैक यह बैक जो आप देख रहे हैं, इसका कुछ envelope जैसा shape है, और इसे हम English में कहते हैं, envelope bag. Next है ये bag, ये bag जो आप देख रहे हैं, ये rectangular shape का होता है, इसमें carry किये जाते हैं, paper या फिर books. इसे हम English में कहते हैं, messenger bag. नेक्स्ट है makeup bag ये जो makeup bag आप देख रहें इसमें woman अपना makeup का समान रखती हैं और इसे English में कहते है makeup bag नेक्स्ट है ये बैक, ये बैक जो आप देख रहे हैं इसमें आप सूट वगएरा करी करते हैं ट्रैवलिंग के दोरान और इसे हम इंगलिश में कहते हैं सूट बैक या फिर कार्मिन बैक्स नेक्स्ट है पन्नी या फिर थैली इसे इंग्लिश में कहते हैं प्लास्टिक बैक या फिर पॉली बैक नेक्स्ट है ये बैक, ये बैक जो आप देख रहे हैं इसमें आप food बगएरा रखते हैं ये एक तरीके से seal होता है और इसे इंगलिश में कहते हैं freezer bag या फिर ziplock bag नेक्स्ट है ये बैक, ये बैक जो आप देख रहे हैं इसमें जो draw string लगी हुई है इससे ये खुलता है और बंद होता है और इससे हम इंगलिश में कहते हैं pouch नेक्स्ट है ये बैक, ये बैक जो आप देख रहे हैं इसमें आप छोटे gift रखते हैं और किसी guest को देते हैं या फिर किसी event पे देते हैं और इस बैक को कहते हैं इंगलिश में party bag या फिर goodie bag नेक्स्ट है ये बैक, ये बैक जो आप देख रहे हैं या आप अपनी motorcycle में लगाते हैं इसे हम इंगलिश में कहते हैं saddle bag और ये जो बैक आप देख रहे हैं इसे man carry करते हैं और इस तरीकी के बैक को हम इंगलिश में कहते हैं man bag नेक्स्ट है ये बैग, ये बैग जो आप देख रहे हैं, इसमें हम बच्चों के नैपी वगेरा रखते हैं, और इससे हम इंग्लिश में कहते हैं, डाइप और बैग प्लीज लाइक, सब्सक्राइब जरूर करें, और ये हमारे आज के कोईज है, इसका कमेंट सेक्षिन में हमें आंसर जरूर दीजिएगा प्लीज लाइक, सब्सक्राइब और शियर